हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल snkipathshala में। और आज हम बात करने वाले हैं बंगाल बोर्ड class 6 का लेसन 10, जिसका नाम है Smart Ice Cream. यह रिटर्न है Paul Jennings के द्वारा। याद रखिएगा, Smart Ice Cream एक ऐसी स्टोरी है जो बच्चों के ऊपर बेस है। बच्चे किस तरह की धारणाएँ बना लेते हैं किसी चीज़ को देख करके, इसमें बताया जा रहा है। तो समय को बर्बाद न करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। पहले हम बात करेंगे राइटर के बारे में। So let's start. Okay, Paul Jennings who was born in 1943। तो यहाँ देख पा रहे हैं हम कि Paul Jennings, जिनका जन्म 1943 ईस्वी में हुआ था, is an English born Australian children's writer. इनका जन्म कहाँ हुआ है? इंग्लिश बोर्न, माने कि ये हैं ऑस्ट्रेलिया के, लेकिन इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ। His books mainly feature short stories that lead to the reader through an unusual series of events that end with a twist. इनकी जो बुक की कहानियाँ होती थी या फिर जो शॉर्ट स्टोरीज हुआ करते थे, वो रीडर को एक अनयूजुअल, अनयूजुअल का सीरीज ऑफ इवेंट का मतलब होता है जो देखने में अलग प्रतीत हो, जो सामान्य न हो, असामान्य हो, उसको हम लोग अनयूजुअल कहते हैं। तो ऐसी सीरीज में ये कहानियाँ चलती थी और जब खत्म होती थी तो कुछ और ही दिखता था। जैसे कि हम मान लीजिए एक ऐसा मूवी देखते हुए आए जिसमें क्या था, पहले पूरा ह्यूमर था, चारों तरफ हंसी थी और अचानक बीच में विलन की एंट्री होती है, यानी कि इसको कहते हैं ट्विस्ट आना। अब यहाँ पर थोड़ा मारधाड़ दिखाई देगा, क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। In 1985 Jennings first book of short stories, 1985 में जेनिंग्स का पहला बुक का जो शॉर्ट स्टोरी था उसका नाम था अनरियल, वॉज पब्लिश्ड, वो पब्लिश हुआ। The present story is an adaptation from one of his notable work, और जो अभी स्टोरी दी गई है वो उनके एक बहुत ही प्रसिद्ध वर्क से लिया गया है, यानी कि छापा हुआ है। यहाँ कुछ चीज़ें दी गई है लेट शेयर में, थोड़ा सा आप देख लीजिए, शेयर करके अपने दोस्तों के साथ सीखिए इसे और बात करिए इसके बारे में। Given below are the characteristics of one particular food item. So first is frozen, second is sweet और third is of different flavour and colours. Frozen माने जमा हुआ, ठंडा चीज़ को कहते हैं। स्वीट माने मीठा, और डिफरेंट कलर का होगा, डिफरेंट फ्लेवर का होगा, माने टेस्ट का होगा। तो ऐसा कौन सा चीज़ है, ठीक है। तो वो यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है कि बिस्किट को कहते हैं, आइसक्रीम को कहते हैं, पिकल्स यानी अचार को कहते हैं। तो आंसर होगा आइसक्रीम। यहाँ पर आपको आइसक्रीम फिल करना है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब आपके लिए एक क्वेश्चन है कि fill in the following table, ये जो टेबल दिया गया है इसको फिल करना है with the names of food items, उन फूड आइटम्स से you eat at major meals, जो आप खास करके खाते हैं, जैसे ब्रेकफास्ट यानी कि सुबह नाश्ते में आप जो खाते हैं वो, लंच मैंने दोपहर में जो खाते हैं वो, और डिनर में रात में खाते हैं वो। ये आपका काम है, वो करके रखना है, ठीक है।
यहाँ आप देख रहे होंगे कि यहाँ here are the three types of ice creams. यहाँ पर आपको तीन टाइप की आइसक्रीम दिखाई गई है, कोन, टब एंड स्टिक। ये आपको जान कर रखना चाहिए, ठीक है। और कौन सा टाइप आपको पसंद करते हैं खाना वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है अगर आपको मन हो तो। So let's read and understand the chapter. Start करते हैं। Well I came top of the class again. हालांकि मैं इस बार भी क्लास में पहला आया, टॉप किया मैंने, प्रथम आया। I got 100 out of 100 for maths. मुझे मैथ्स में यानी गणित में 100 में से 100 अंक प्राप्त हुए। And 100 out of 100 for English, और मुझे इंग्लिश में भी 100 में से 100 अंक प्राप्त हुए। I have a very sharp brain, the best there is. मेरे पास एक बहुत ही शार्प दिमाग है और जो यहाँ के जितने भी लोग हैं उन सब में सबसे अच्छा है। There isn't one kid in the class who can come near me. इस क्लास में जहाँ मैं पढ़ता हूँ यहाँ ऐसा एक भी बच्चा नहीं है हु कैन कम, माने जो आ सके, नियर मी, मेरे नज़दीक। ध्यान से सुनिएगा स्टोरी को। इसमें एक बच्चा बता रहा है कि अपने बारे में कि वो कितना तेज है पढ़ने में और कैसे वो अपनी तारीफ कर रहा है। आगे लाइन देखते हैं। Every year I win a lot of prizes. हर एक साल मैं बहुत सारे, अ लॉट ऑफ का मतलब क्या, बहुत सारे, ढेर सारे प्राइजेस जीतता हूँ। टॉप ऑफ द क्लास का प्राइज मिलता है, top, top of the school का प्राइज भी मुझे ही मिलता है। I won a prize for spelling. मुझे स्पेलिंग करने के लिए, मतलब कोई वर्ड बोला गया उसका स्पेलिंग लिखने के लिए भी प्राइज मिला। When I was only 3 years old, जब मैं केवल 3 साल का था। I am a terrific speller. यहाँ टेरिफिक का मतलब डरावना नहीं बल्कि आश्चर्य करने वाला होगा। स्पेलर का मतलब मैं एक बहुत ही शानदार, सबको आश्चर्य कर देने वाला और स्पेलिंग लिखने वाला लड़का हूँ। I can spell every word that is. मैं किसी भी वर्ड को जैसा वह है एकदम वैसे ही स्पेल कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ आप अगर बोलेंगे तो। यहाँ बात हो रही है ऐसे ही बच्चों के बीच की, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, अभी इनकी तुलना की जाएगी। सम किड्स, दिख रहा होगा, some kids don't like me. बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो मुझे पसंद नहीं करते हैं। I know that for a fact. हाँ मुझे पता है कि ये सच है। दे से, वे कहते हैं I am a show off. वो कहते हैं कि मैं दिखावा करता हूँ किसी को खुश करने के लिए, जब हम लोग करते हैं ऐसा तो है, जैसे टीचर्स वगैरह को। I but I don't care, लेकिन वो क्या कहता है, आई डोंट केयर, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दे आर जस्ट जेलस, वे लोग केवल मुझसे जलते हैं। Because they are not as clever as me, क्योंकि वो लोग मेरे जैसे क्लेवर यानी कि चालाक नहीं है। स्टोरी आगे करते हैं।
Last week something bad happened. यहाँ तक तो वो बच्चा अपने बारे में बता रहा था, अपनी तारीफ कर रहा था और दूसरे बच्चे उससे कैसे बात करते हैं वहाँ तक था। लेकिन अभी जो कहानी स्टार्ट होने वाली है इसमें क्या है वो देखिए। अब क्या होता है कि एक दूसरा बच्चा है जो फर्स्ट आ जाता है, तो जाहिर सी बात है जो बच्चा फर्स्ट आ रहा है उसको तो पसंद नहीं आएगा, तो वही बात देखने को मिलती है। Last week something bad happened, यानी पिछले सप्ताह कुछ बुरा हुआ। Another kid got 100 out of 100 for maths too. दूसरा एक बच्चा था वह भी मैथ में उसको भी 100 में 100 अंक प्राप्त हुए हैं, जो आज तक किसी ने नहीं किया था। That never happened before, मतलब आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था। No one has ever done as well as me, किसी ने मेरे जैसा आज तक नहीं किया था। A kid called Jerome Dadian beat me, एक ऐसा लड़का जिसका नाम था जेरम डैडियन, उसने मुझे हरा दिया। I was sure he cheated, मुझे विश्वास था कि उसने चीटिंग की है, मतलब उसने छल किया है या फिर चोरी की है। It had something to do with that ice cream, और जो ये जीत पाया है इसके पीछे, या फिर जो ये नंबर ला पाया है 100 में 100 मैथ में, इसके पीछे मुझे लगता है कि कुछ तो कारण है वो जो आइसक्रीम है उसी से जुड़ा हुआ। I was sure of it, और मुझे इस पर पूरा विश्वास था। I decided to find out what was going on, तब मैंने निश्चय किया कि मैं देखूंगा कि मेरे पीछे क्या होने वाला है। आपको ये वर्ड याद करने चाहिए जिससे कि आपकी इंग्लिश स्ट्रांग हो। जैसे टेरिफिक का मतलब यहाँ पर वंडरफुल यानी कि आश्चर्य करने वाला। शो ऑफ का मतलब होता है a person who tries to impress others, एक ऐसा आदमी जो दूसरे को इम्प्रेस करना चाहे, लुभाना चाहे, by showing how good he और she is, मतलब कि वो कितना अच्छा है ये बात बता करके। यहाँ पर आपको पढ़ करके इसमें बताना है कौन सा एक्शन पहले हुआ, तो पहले आप अंडरलाइन करेंगे, देन बताएंगे ये आप एक्टिविटी आपके काम की है। आगे सेकेंड यूनिट स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो यहाँ रहा हमारा सेकेंड वाला, स्टार्ट करते हैं पढ़ना। यहाँ तक कहानी खत्म होती है। अब वो पता करेगा कि उस आइसक्रीम में क्या था। It all started with that ice cream man. मुझे पता है कि यह सब स्टार्ट हुआ, मैंने प्रारंभ हुआ उस समय से जब वो आइसक्रीम मैन था, उसको देखा था मैंने उसी के बाद से, जिसका नाम था मिस्टर पेपी, यानी कि वो आइसक्रीम मैन से ही ये सारी बातें स्टार्ट हुई है। ही हैड अ वैन, उसके पास एक गाड़ी थी, आप यहाँ देख सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ, ये वैन जो दिख रहा है छोटा सा कार्ट के टाइप में। He had a van which he park outside the school, जिसको वो स्कूल के बाहर पार्क करता था, मैंने लगाता था। He sold ice cream all different types, वह आइसक्रीम बेचा करता था हर एक प्रकार की। He had every flavour there is, जितने भी सारे फ्लेवर होते हैं, फ्लेवर का मतलब होता है अलग-अलग स्वाद वाले, वो सारे आइसक्रीम उसके पास थे। हैं। He didn't like me very much, वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं करता है। ये एक बच्चा अपने बारे में सोच रहा है ऐसा, है ना। ही टोल्ड मी वंस, उसने मुझे एक बार बताया, you think you are smart, क्या तुम्हें लगता है कि तुम स्मार्ट हो। One day you will be too smart, एक दिन तुम कुछ ज़्यादा ही स्मार्ट हो जाओगे, मतलब एक दिन तुम मूर्ख हो जाओगे, इसका मतलब यह होता है, मतलब तुमको हराया जाएगा, बीट करने को कहते हैं यहाँ पर। I just laughed and walked off, मैं केवल हंसा और वहाँ से चल गया, चला गया। I knew he wouldn't do anything, मुझे पता था कि वो कुछ नहीं कर सकता। He was too soft hearted, वो बहुत ही दयालु था। He was always given free ice cream to kids who had no money, वह उन बच्चों को हमेशा फ्री में आइसक्रीम दिया करता था जिनके पास पैसे नहीं होते थे। He felt sorry for poor people, और जो लोग गरीब थे उनके लिए वो हमेशा दया का भाव शो करता था और उससे निराशा होती थी उनके लिए। ध्यान से सुनिए, स्टोरी बहुत अच्छी है। There were a lot of stories going around about that ice cream. उस आइसक्रीम वैन के अराउंड यानी चारों तरफ बहुत सारी कहानियाँ सुनाई पड़ती थी। पीपल सेड that, लोग कहते थे कि it was good for you. People said that it was good for you, ये सबके लिए सही है। Some kids said that it made you better. Some, कुछ ऐसे बच्चे भी थे जो कहते थे कि ये तुम्हें बेटर कर सकता है, माने अच्छा कर सकता है। व्हेन यू वर सिक, जब तुम बीमार पड़ जाओ। वन ऑफ द टीचर, शिक्षकों में से एक, called it happy ice cream. उन्होंने इसे क्या नाम दे दिया था? हैप्पी आइसक्रीम, क्योंकि बच्चे इसे जब खाते तो बहुत हैप्पी यानी खुश हो जाते थे। I didn't believe it, लेकिन मुझे इस बात पर विश्वास नहीं था। It never made me happy, इसने मुझे तो कभी खुश नहीं किया। ये बातें आगे बढ़ती है, आगे चलते हैं, स्टोरी को फिनिश करते हैं। All the same there was something strange about it, लेकिन एक बात तो ठीक ही था, लेकिन यहाँ पर कुछ अजीब भी था। There was a kid at school, school में एक बच्चा था, who had a long nose, जिसकी नाक लंबी थी। व्हेन ही ब्लू इट, जब वो सांस लेता या फिर <clears throat> बजाता इसे, you could hear it a mile away, तुम इसे एक मील दूर से भी सुन सकते थे। Pepi felt sorry for him, Pepi को उस पर दया आ गई। He gave him a small green ice cream every morning, और तब वो उसे हर रोज, हर सुबह उसे एक आइसक्रीम देने लगे जो कैसी थी? ग्रीन आइसक्रीम, यानी कि हरे रंग की। फॉर नथिंग, लेकिन बिना किसी रीजन का, ऐसी बस देने लगे। You won't believe what happened, लेकिन तुम्हें विश्वास नहीं होगा कि हुआ क्या। His nose began to grow smaller, धीरे धीरे उसका नाक छोटा होने लगा ये आइसक्रीम खा करके। Every day it grew a bit smaller, और हर एक दिन यह थोड़ा छोटा हो जाता। In the end it was just a normal nose, और लास्ट में यह देखा गया कि ये नोज पूरा तरह से सामान्य मनुष्य की तरह जिस तरह होता है, मानव की तरह, एक बॉय की तरह उसका नाक हो गया। When it was the right size, जब राइट साइज का यह नोज हो गया, मैंने सही हो गया, Pepi stopped giving him the green ice cream, तब उन्होंने ग्रीन आइसक्रीम देना बंद कर दिया। He gave a purple ice cream to a boy with pimples, एक लड़का था जिसके गालों में पिंपल्स हो गए थे, उसको उन्होंने कैसा आइसक्रीम दिया? Purple ice cream. And his pimples were cured, और उसके पिंपल्स ठीक हो गए। I made up my mind to put a stop to this ice cream business. और तब मैंने अपने मन में ये ठान लिया कि मैं इस आइसक्रीम बिजनेस पर क्या करूँगा, स्टॉप लगाऊंगा, मैंने इसे बंद करवा दूंगा। Jerom Dadian had been eating ice cream that ice cream the day he got 100 for maths. Jerome Jerom Dadian भी उस दिन आइसक्रीम खा रहा था जिस दिन उसे 100 में से 100 मैथ में मिले थे। It must have been the ice cream making him smart. मुझे लगता है कि यह आइसक्रीम ही थी जिस जो उसे स्मार्ट बना रही थी, मैं बहुत तेज कर रही थी पढ़ाई में। I wasn't going to have anyone doing as well as me. I wasn't going to have anyone, मतलब मुझे कोई पसंद नहीं था जो मेरे जैसा कर सके। I was the smartest kid in the school. मैं स्कूल में सबसे स्मार्टेस्ट किड था, मैंने सबसे बुद्धिमान और चालाक बच्चा था। That's the way I wanted to wanted it to stay. मैं चाहता था कि मैं ही हमेशा ऐसा रहूं। I wanted to get a look inside that ice cream van to find out what was going on. मैं चाहता था कि उस आइसक्रीम वैन में मैं देखूं, इनसाइड माने के अंदर, कि आखिर हो क्या रहा है, ये आइसक्रीम के बारे में क्या मिल रही है। फिर से यहाँ मिलता है दो वर्ड आपको याद करना चाहिए। जैसे पहला है फ्लेवर, माने होता है particular type of taste and smell, different taste हो डिफरेंट स्मेल हो, ठीक है, उसमें से किसी एक फ्लेवर को जिससे आपको कोई पसंद होगा, जैसे वेनिला हो गया, चॉकलेट हो गया, आइसक्रीम के बारे में बात हो रही है। सॉफ्ट हार्टेड यानी कि काइंड, दयालु। नेक्स्ट स्टोरी पर चलते हैं और ये लास्ट होगी। Let's continue. I knew where Peppy kept his van at night. मुझे पता था कि पेपी जो थे, जो आइसक्रीम मैन थे, वो कहाँ अपने वैन को यानी गाड़ी को रखते थे रात में। I waited until about eleven o'clock at night. जब तक कि रात के ग्यारह नहीं बज गए, मैं तब तक वेट करता रह गया। Then I crept out of the house and down to Peppy's van. और उसके बाद मैं क्या हुआ कि धीरे से घर से बाहर निकला और पेपीज के वैन जहां रखा हुआ था वहां चला गया। There was no one around when I reached the van. जब मैं वैन के पास पहुंचा वहां पर कोई नहीं था। I forced the door open, I forced the door open and shone my torch around inside. मैंने फोर्स किया तो दरवाज़ा खुल गया और उसके बाद मैंने अपने टॉर्च को उसके अंदर बाहर का मतलब अं-, अंदर प्रकाश करके ऐसे देखा, जैसे ये देख रहा है, देखिए खोल करके। I had never seen so many tubs of ice creams before. मैंने इतने सारे टब्स आइसक्रीम के इससे पहले कभी नहीं देखे थे। समझ में आ रहा होगा। There was, uh, there were apple and banana, cherry and mango, blackberry and watermelon and about 50 other flavors. वहाँ पर बहुत सारे फ्लेवर्स थे, जैसे कि apple flavour, banana flavour, cherry flavour, mango, blackberry, watermelon etcetera. Right at the end of the van were 4 bins. उसी, uh, में एंड ऑफ द वैन माने वैन के अंत में चार ऐसे बिन रखे हुए थे जिसको क्या कहता है, it was just I thought, मुझे जैसा लगा था ये वही वैन थे, सॉरी टब थे, बीन्स थे।
बीन्स माने डब्बा। These were his special flavours, और यही उसके स्पेशल फ्लेवर्स थे जो खास थे। Each one had a writing on top, और सबके ऊपर कुछ लिखा हुआ था टॉप के ऊपर। This is what they said, और ये ऐसा कहा करते थे। ध्यान से सुनेंगे, ये यहाँ एक पोएम की तरह क्रिएट किया गया है। Happy ice cream for cheering people up, nose ice cream for long noses, pimple ice cream for removing pimples, smart ice cream for getting in smart. इस तरह से मतलब कि हैप्पी आइसक्रीम अगर आप खाते हैं तो क्या होगा, आप लोगों को हंसाएंगे और खुद भी हंसे रहे, हंसेंगे। नोज आइसक्रीम खाने से आपका लॉन्ग नोज अगर होगा तो वो ठीक हो जाएगा। पिंपल आइसक्रीम खाते हैं तो पिंपल्स रिमूव हो जाएंगे, हट जाएंगे। Smart Ice Cream खाएंगे तो स्मार्ट बन जाएंगे। Now I knew his secret, अब मुझे इसका सीक्रेट पता था। Dadian had been eating smart ice cream. ओ मतलब डैडियन जिसको 100 में से 100 मिले बच्चे को, वो भी Smart Ice Cream खा रहा था। That's how he got 100 for maths. इस तरह से उसको 100 में 100 अंक प्राप्त हुए मैथ में। Thereafter I decided to finish off the matter. तब मैंने सोचा कि मैं सबको अब खत्म कर दूंगा इस मैटर को। I put some sand that I carried with me into every bin in the van. Van में मैंने क्या किया कि मैं अपने साथ जो सैंड यानी बालू लाया था उस सबको डाल दिया उन आइसक्रीम्स में, except for the smart ice cream. जो Smart Ice Cream बचा था उसको छोड़ करके। नेक्स्ट, इसके बाद I looked at the smart ice cream. फिर मैंने Smart Ice Cream की तरफ देखा। I decided to eat some. मैंने क्या किया, सोचा कि मैं कुछ खा लूँ। Not that I needed it, लेकिन मुझे इसकी आवश्यकता नहीं थी। I was quite smart already, मैं पूरी तरह से ही स्मार्ट था, ये मुझे पता था। Anyway I gave it a try, लेकिन मैंने सोचा कि मैं थोड़ा ट्राई कर लूँ। I ate a lot, लेकिन मैं जब खाना स्टार्ट किया तो मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया। Once I started I couldn't stop, जैसे ही मैंने स्टार्ट किया मैं उसका रुक ही नहीं पाया। It tasted good, इसका टेस्ट बहुत अच्छा था। It was delicious, ये बहुत ही स्वादिष्ट था। एट लास्ट, अंत में, I left the van and went home to bed. इसके बाद मैंने उस वैन को वैसे ही छोड़ दिया और घर चला गया सोने के लिए। बट I couldn't sleep, लेकिन मैं सो नहीं पाया। टू टेल द ट्रूथ, सच बताने के लिए अगर मैं सच कहूँ, I didn't feel too good, उस दिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। I think I have made a mistake, मुझे लगा कि मैंने एक मिस्टेक यानी मैंने एक गलती कर दी। इट इज़ द, थोड़ा सा स्पेलिंग, अ, अलग लिखा हुआ है, टेंशन मत लीजिएगा। It is the next day, next day now, अब अगला दिन आ गया था। Something is happening to me, मुझे कुछ हो रहा था। I don't feel quite as smart, मैं पहले की भांति अपने आप को स्मार्ट नहीं समझ पा रहा था, यानी मुझे नहीं लग रहा था, मैं मूर्ख जैसा लग रहा था, अपने आप को फील कर पा रहा था। I have been trying to do a real hard sum, मैं कोशिश कर रहा था कि मैं एक सच में हार्ड सम को सॉल्व करूं। It, it is वुन एंड वुन, लेकिन ये मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था। वुन एंड वुन का मतलब यहाँ पर हुआ कि ये क्या था, मैं बना नहीं पा रहा था। What does वून एंड वून मेक। अब वून एंड वून मेक मतलब क्या होता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा था। It is there, it is three और इज इट फोर, ये क्या था, ये तीन था या फोर था? लेकिन देखिए सारा का स्पेलिंग रॉन्ग है। इसका मतलब क्या बताना चाहता है कि बच्चा आप खुद को उतना स्मार्ट नहीं समझ पा रहा, उसे अब ये नहीं समझ में आ रहा कि क्या वो पहले की तरह स्मार्ट है, उसने डिस्ट्रॉय कर दिया, खुद आइसक्रीम खाया, लेकिन क्या आइसक्रीम इसमें का इसमें रोल है किसी को स्मार्ट बनाने में? तो जहाँ तक उसे समझ में आ रही थी कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, इंसान अपने कर्मों यानी कि काम से स्मार्ट बनता है, अपने मेहनत से स्मार्ट बनता है। अगर आप भी स्मार्ट बनना चाहते हैं तो आप भी मन लगाकर पढ़ाई करें। आप मेरे वीडियोस को देखते हैं, वीडियोस पसंद आती है तो लाइक करें, और कोई भी क्वेश्चन आपके मन में रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप नहीं लिख सकते हैं तो अपने बड़े जो घर में हैं उनसे बोलिए कि इसमें लिख दीजिए ये बात, और मैं बाद में उसको आंसर करूंगा या फिर मैं एक और वीडियो बना दूंगा। Thank you so much for watching this video.